नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। Jivitputrika Vrat, जिसको हम जितिया या जिउतिया भी कहते हैं, आश्विन माह की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि को जितिया व्रत मनाया जाता है। Jivitputrika Vrat में माताएं अपने संतान की सुरक्षा और अच्छे स्वास्थ्य के लिए पूरे दिन रात यानी 24 घंटे तक निर्जला उपवास करती हैं। कभी-कभी यह 36 घंटों का भी हो जाता है। सबसे कठिन व्रतों में से एक है और आश्विन मास की कृष्ण पक्ष सप्तमी तिथि से नवमी तक तिथि तक Jivitputrika Vrat किया जाता है। साल 2024 में Jivitputrika Vrat कब मनाया जाएगा? देखिए, अष्टमी तिथि का प्रारंभ 24 सितंबर 2024 को दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट पर शुरू होगा और अष्टमी तिथि का समापन 25 सितंबर 2024 को दोपहर 12:10 में समाप्त होगा। पौराणिक कथा के अनुसार अश्वत्थामा महाभारत के युद्ध में नामक हाथी मारा गया, लेकिन चारों तरफ ये खबर फैल गई कि द्रोणाचार्य का पुत्र अश्वत्थामा मारा गया। यह सुनकर अश्वत्थामा के पिता द्रोणाचार्य ने पुत्र शोक में अस्त्र डाल दिए। तब द्रौपदी के भाई धृष्टद्युम्न ने उनका वध कर दिया। पिता की मृत्यु के कारण अश्वत्थामा के मन में बदले की अग्नि जल रही थी। अपने पिता की मृत्यु का बदला लेने के लिए वह रात के अंधेरे में पांडवों के शिविर में पहुंच गया। उसने पांडवों के पांचों पुत्रों को सोया हुआ देखकर उन्हें पांडव समझ लिया और उनकी हत्या कर दी। पांडवों को इससे बहुत क्रोध आया। तब भगवान श्री कृष्ण ने अश्वत्थामा से उनकी मणि छीन ली, जिसके बाद अश्वत्थामा पांडवों से क्रोधित हो गया और उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे की जान से मारने के लिए उसने ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। भगवान श्री कृष्ण इस बात को जानते थे कि ब्रह्मास्त्र को रोक पाना असंभव है, लेकिन उन्होंने उत्तरा के पुत्र की रक्षा करना जरूरी लगा उनको। इसलिए भगवान श्री कृष्ण ने अपने सभी पुण्य का फल एकत्र करके उत्तरा के गर्भ में पल रहे बच्चे को दे दिया, जिसके फलस्वरूप वो बच्चा फिर से जीवित हो गया और यह बच्चा बड़ा होकर राजा परीक्षित बना। उत्तरा के बच्चे को दोबारा जीवित हो जाने के कारण इस व्रत का नाम Jivitputrika Vrat रखा गया। गर्भ में मृत्यु को प्राप्त कर फिर से जीवन मिलने के कारण इसका नाम जीवित्पुत्रिका रखा गया। तब से संतान की लंबी उम्र, अच्छे स्वास्थ्य की कामना के लिए Jivitputrika Vrat की जाती है। एक और कथा है, हम फिर बात करेंगे, इस कथा के बारे में भी विस्तार से जानेंगे। पूजा पाठ कैसे करें इसके बारे में भी हम जल्द ही वीडियो लाएंगे। फिलहाल विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। और 6 अक्टूबर को सुबह छः बजकर चौंतीस मिनट पर अष्टमी तिथि शुरू होगी और 7 अक्टूबर को सुबह आठ बजकर आठ मिनट पर अष्टमी तिथि समाप्त होगी। हर हर महादेव। धन्यवाद।